दोस्तों आपका Filmi Media चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Ajay Devgan स्टारर फिल्म भोला और Nani स्टारर फिल्म दसरा के 22वें दिन के box office collection और उनके कंपैरिजन के बारे में, और जानेंगे कि किस मूवी ने ज्यादा कमाई की। उससे पहले दोस्तों, अगर आप Filmi Media चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के box office रिपोर्ट जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं Nani और Keerthi Suresh स्टारर फिल्म दसरा के box office collection के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं कि Nani और Keerthi Suresh स्टारर ये फिल्म 30 मार्च से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। यह एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी का निर्देशन श्रीकांत ने की है। दसरा मूवी की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट पैंसठ करोड़ रुपया बताया जा रहा है। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो Nani और Keerthi Suresh की ये फिल्म box office पर जबरदस्त प्रदर्शन किया है। दोस्तों आपको बता दूं कि ये मूवी पहले दिन box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए 23 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी। अगर बात करें इस मूवी के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो ये मूवी पहले वीक में box office पर जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए उनहत्तर करोड़ 10 लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही थी, जबकि यह मूवी 21वें दिन यानी बुधवार को box office पर लगभग 27 लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। दोस्तों इस तरह से दसरा मूवी के अब तक के 21 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन उन्नासी करोड़ छिहत्तर लाख रुपए हो गया है, जबकि इस मूवी का अब तक का 21 दिनों का इंडिया ग्रास कलेक्शन तिरानवे करोड़ नब्बे लाख रुपए हो चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के अब तक के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी का अब तक का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 115 करोड़ रुपए हो गया है। वहीं अगर ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो ये मूवी ओवरसीज मार्केट में अब तक 21 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के 22वें दिन यानी गुरुवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह मूवी 22वें दिन यानी गुरुवार को box office पर लगभग 25 लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं Ajay Devgan और Tabu स्टारर फिल्म भोला के box office collection के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं कि Ajay Devgan और Tabu स्टारर ये फिल्म 30 मार्च से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। यह एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी का निर्देशन Ajay Devgan ने की है। bholaa movie की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट लगभग 100 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो Ajay Devgan और Tabu की फिल्म box office पर जबरदस्त प्रदर्शन कर रही है। दोस्तों आपको बता दूं कि ये मूवी पहले दिन box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए 11 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी। अगर बात करें इस मूवी के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो यह मूवी पहले वीक में box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए उनसठ करोड़ अट्ठानवे लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही थी, जबकि यह मूवी 21वें दिन यानी बुधवार को box office पर लगभग 1 करोड़ 3 लाख रुपए की कमाई की है। दोस्तों इस तरह से bholaa movie का अब तक का 21 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन सत्तासी करोड़ बहत्तर लाख रुपए हो गया है, जबकि इस मूवी का पहले 21 दिनों का इंडिया ग्रास कलेक्शन 104 करोड़ 60 लाख रुपए हो चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के अब तक के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में तो bholaa movie का अब तक का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 120 करोड़ रुपए हो गया है।
वहीं अगर ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो यह मूवी ओवरसीज मार्केट में अब तक 16 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। अगर बात करें Bholaa मूवी के 22वें दिन यानी गुरुवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह मूवी 22वें दिन यानी गुरुवार को box office पर लगभग 1 करोड़ रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।